नमस्कार बच्चो मैं बलकेश मिना आज आपके लिए एक नया वीडियो लेके आई हूँ जो हमारी हिंदी पाठे पुस्तक बशंद भागदो का पाठ 17 वीर कुवर सिंग जी है सबसे पहले तो हम इस पाठ के वीर कुवर सिंग जी के बारे में जान लेते हैं कि वे कौन थे तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये जो सौतंतरता हमें मिली है कि कोई आसानी से नहीं मिली इस स्वतंतरता को दिलाने के लिए, पाने के लिए हमारे बहुत से वीरों ने अपने जान की आहुती दी है इस स्वतंतरता को बनाए रखना हम सब का करतव्य है और यह स्वतंतरता हम से कोई छीन ना ले इसके लिए हमें समय समय पर ठोस कदम उठाने चाहिए कि कभी भी कहीं पर वी किसी अपने कभी बी अपने राष्ट्य दोज का अपमान नहीं करना चाहिए यदि कहीं ओसा दिखाई देता है तो हमें उसका विरोध करना चाहिए तो आप यह स्वतनतरता हमें कैसे जिन्हों ने दिलाई उन्हीं में से एक स्वतनतरता सेनानी जो है वीर कोवर्सिंग वीर कोवर्सिंग जी के बारे में आज हम पढ़ते हैं इसे पढ़ने के लिए आप अपनी हिंदी पाठे अपुस्तक बसंत भागदो पाठ 17 पेद नमबर 122 122 निकाल लिजिए और मेरे साथ साथ इस पाठ को दोहराईए आपने चोहान की कविता जासी की रानी छटी कक्षा में पड़ी होगी पड़ी दिना जासी की रानी खूव लड़ी मर्दानी वो तो जासी वाली रानी थी हना इस कविता में ठाकूर कुवर्सिंग का नाम भी आया था आपको कविता की पंक्तियां याद आ रही होंगी एक बार फ ठाकुर कुवर सिंग सैनिक अभिराम भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम आया ना ठाकुर वीर कुवर सिंग जी का नाम हाँ तो आज हम इनी के बारे में बढ़ रहे हैं यहां सोतनतरता संगराम के उसी वीर कुवर सिंग के बारे में जानकारी दी जा रही ह सन 1857 के व्यापक सशस्त्र विद्रोह ने भारत में व्रिटिश आशन की जड़ों को हिला दिया था 1857 की क्रांति के बारे में आपने इतिहास में पड़ा हो गया एसेस में जिससे गया अंग्रेज अंग्रेज डर गये थे क्योंकि बहुत भयंकर यूद था यह भारत में ब्रिटिश आशन ने जिस दमन निती को आरंब किया उसके विरुद विद्रोह शुरू हो गया था सन 1857 में बैरकपूर जगे का नाम में अंग्रेजों के विरुद बगावत करने पर मंगल पांडे को 8 अपरेल 1857 को फासी दी गई थी मंगल पांडे ने अंग्रेजों के विरुद विद्रोह किया था तो उने 8 अपरेल 1857 को फासी दे दी गई थी 10 मई 1857 को मेरट में भारतिय सैनिकों ने ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद आंदोलन किया और सिधे दिल्ली की और कूच कर गए और दिल्ली की और चल दिये दिल्ली में तैना सैनिकों के साथ मिलकर 11 मई को उन्होंने दिल्ली पर कबजा कर लिया और कबजा यानि उसे हतिया लिया और अंतिम मुगल शाशक वहादुर्शा जपर को भारत का शाशक खोशित कर दिया यह विद्रोहो जंगल की आग की भाती दूर दूर तक फैल गया था कई महीनों तक उत्त्री और मध्य भारत के विस्तरित भूभाग पर विरोधियों का कबजा रहा था दिल्ली के अतिरिक्त जहां अत्यदिक भिशन युद्ध हुआ वे केंदर से कानपूर, लखनव, बरेली, बुंदेलखंड और आरा इसके साथ ही देश के अन्य कई भागों में स्थानिय विद्रो हुए यानि कि उसी जग्य में कई विद्रो होते रहे हना एक एक शित्र में विद्रों के मुख्य नेताओं में नाना साहेव, तातिया टोपे, बखत खान, ने और अजिमुला खान, रानी लक्षमी बाई, बेगम हजरत महल, कुवर सिंग, मौल्वी अहमदुल्ला, बहादुर खान, वो राव तुलाराम थे 1857 का अंदोलन, स्वतंतर्ता प्राप्ती की दिशा में एक ध्रिड कदम था, है न, सबने एक साथ मिलकर ये विद्रों किया था, और यह स्वतंतर्ता प्राप्ती के लिए एक थोस कदम उठाय गया था आगे चलकर, जिस राष्ट्रिय एकता और अंदोलन की नीव पड़ी, उसके अधार भूमी को निर्मित करने का काम, 1857 के अंदोलन ने किया भारत में सामपरदाइक सदभाओ को बढ़ाने की धिशा में भी इस अंदोलन का विशेश महतो है 1857 के अंदोलन में वीर कोवर सिंग का नाम कई धिरिष्टियों से उलेखनिया है कोवर सिंग जैसे व्योवरिध यानि बुजूर्ग व्यक्ति ने ब्रिटिश आशन के खिलाब बहादुरी के साथ युद किया यानि ये कोई जवान व्यक्ति नहीं थे नोजवान 17-18 साल के नहीं थे ये बहुत बड़ी उमर के थे ज़्यादा बड़े भी नहीं कि हम ये कहा दे 17-80 साल के थे ये पर मनलब ये व्रिधा आवस्ता के व्यक्ति थे वीर कौवर सिंग के बच्पन के बारे में बहुत अधिक जानकारी नहीं मिलती है कहा जाता है कौवर सिंग का जनम बिहार में शाहाबाद जिले के जगदिशपूर में सन 17-72 में हुआ था उनके पिता का नाम शाहवजादा सिंग और माता का नाम पंचरतन कुवर था उनके पिता शाहवजादा सिंग जगदिशपूर रियासत के जमिदार थे परन्तु उनको अपनी जमिदारी हासिल करने में बहुत संगर्श करना पड़ा पारिवारिक उल्जनों के कारण कौवर्सिंग के पिताब बचपन में उनकी ठीक से देखवाल नहीं कर सकते थे जगदिशपूर लोटने के बाद ही वे कौवर्सिंग की पढ़ाई लिखाई की ठीक से व्यवस्ता कर पाए कौबर सिंग की पिताव वीर होने के साथ स्वाभिमानी एवं उधार्स ववाव के थे उधार यानि जो दूसर अपर दिया करते हैं उनके वेक्तितव का प्रभाव कौबर सिंग पर पढ़ा हूँ कुवर सिंग की शिक्षा दिक्षा की विवस्था उनके पिता ने घर पर ही की थी यानि उनको जो पढ़ाने के लिए उनके टीचर घर पर ही आते थे संस्क्रित और फार्सी सीखी परंतु पढ़ने लिखने से अधिक उनका मन घुड सवारी तलवार बाजी और कुष्टी लड़ने में लगता था का बाबू कुवर सिंग ने अपने पिता की मृत्यू के बाद सन 1827 में अपने रियासत की जिम्मेदारी समाले उन दिनों ब्रिटिस हुकूमत का त्याचार चरम सीमा पर था इससे लोगों में ब्रिटिस हुकूमत के खिलाप भयंकर असंतो शुत्पन हो रहा था क्रिशी उद्योग व्यापार का तो बहुत ही बुरा हाल था रजवाडों की राजदरवार भी समापत हो गए थे भारतियों को अपने ही देश में महत्पूर्ण और उची नोक्रियों से वन्चित कर दिया गया था मतलब उन्हें नोक्रिया नहीं दी जा रही थी इससे ब्रिटिस सत्ता के विरूद देश व्यापी संगर्ष की स्तिती बन गई थी ऐसी स्तिती में कोण सिंग ने ब्रिटिस हुकूमत से लोहा लेने का संकल्प किया देखे यहा मुहावरा प्रयूग किया गया है अपनी व्याकरण पुस्तिगां में से देखकर इसका उत्तर लिखिए ठीक है जगदिस्पूर के जंगलों में बसूरिया बाबा नाम के एक सिद्ध संत रहते थे उन्होंने ही कुँआर सिंग में देशभक्दी और स्वाधिन्ता की भावना उत्पन की थी उन्होंने बनारस, मथुरा, कानपूर, लखनव, आदिस्तानों पर जाकर विद्रो की सक्रिय योजना बनाए थी वे 1845 से 1846 तक काफी सक्रिय रही और गुप्त ढ़ंग से ब्रिटिस हुकूमत के खिलाफ विद्रो की योजना बनाते रहे उन्होंने बिहार के प्रसिद सोनपूर मेले को अपनी गुप्त बैठकों की योजना के लिए चुना सोनपूर के मेले को एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला माना जाता है यह मेला कार्तिक पुर्णिमा के अफसर पर लगता है यहाँ हाथियों के क्रेविक्रे के लिए भी विख्यात है प्रसिद्ध है इसी एतिहासिक मेले में उन दिनों स्वाधीनता के लिए लोग एकत्र होकर करांती के बारे में योजना बनाते थे 25 जुलाई 1857 को दानापूर की सैनिक टुकडी ने विद्रोह कर दिया और सैनिक सोन नदी पार कर आरा की और चल पड़े कौण सिंग ने उनका संपर्क पहले से ही था इस मुक्तिवाईनी के सभी वागी सैनिकों ने कौण सिंग का जैगोश करते हुए आरा पहुंच कर जेल की सलाखे थोड़ी और कैदियों को आजाद कर दिया मुक्तिवाईनी इनके संगठन का नाम 27 उलाई 1857 को कुवर सिंग ने आरा पर विजय प्राफ्त की सिपाहियों ने उन्हें फोजी सलामी दी जद भी कुवर सिंग बुड़े हो चले थे परंतु वह बुड़ा शूरवीर इस अवस्ता में भी युद के लिए ततपर हो गया और आरा करांती का महत्वुन के इंदर बन गया मतलब कि कोई उमर नहीं होती है किसी भी कारिय को गरने के लिए सिर्फ हमें हमें क्या चाहिए साहास चाहिए ठीक है दानापूर और आरा की इस लड़ाई की जवाला बिहार में स्वर्थ व्याप्त हो गई थी मतलब सब जगा फैल गई थी लेकिन देशी सैनिकों में अनुशाशन की कमी स्थानिय जमिदारों का अंग्रेजों किसा सयो कर रहे थे और सैनिकों में क्या था अनुशाशन नहीं था तो समझे अनुशाशन हर श्यत्र में बहुत ही महत्वण है अनुशाशन नहीं है तो हम जीवन में कभी भी सफलता प्राप्त नहीं कर सकते हैं ठीक है देखे मैं इस पाठ के साथ आपको यहाँ पर आ रही जरूरी पाते हैं जो विद्याले में आपको समझाए जाती हैं वो भी साती सा समझाती जा रही हूँ तेरा अगस्त को जगदिश्पुर में कुवर सिंग की सेना अंग्रेजों से प्रास्थ हो गए किन्तों इससे वीर कुवर सिंग का आत्म बल तूट नहीं और वे भावी संग्राम क योजना बनाने में तत्पर हो गए वे क्रांती के अन्य संचालक नेताओं से मिलकर साजादी की लडाई को आगे बढ़ाना चाहते थे कुवर सिंग सासाराम से मिर्जापुर होते हुए रीवा कालपी कानपूरे वं लखनों तक गए लखनों में शांती नहीं थी इसलिए बाबू कुवर सिंग ने आजम गड़ की और प्रस्तान किया उन्होंने आजादी की इस आग को बराबर जलाए रखा उनकी वीरता की कीरती पूरे उत्तर भारत में फैल गई कुवर सिंग की इस विजय यात्रा से अंग्रेजों के होश उड़ गए कई स्थानों के सैनी गि लियर जवलपूर के सैनिकों के सयोग से सफल सैन्य रणनिती का प्रदर्शन करते हुए वे लखनव पहुंच गए आजम गड़ की और जाने का उनका उदेश्य था इलाबाद एवं बनारस पर आकरमन कर शत्रों को प्राजित करना अंतताह जगदीशपूर पर अधिकार कर अंग्रेजों और कुवर सिंग की सैना के बीच घमासान युद हुआ उन्होंने 22 मार्च 1858 को आजम गड़ पर कबजा कर लिया अंग्रेजों ने दुबारा आजम गड़ पर आकरमन किया कुवर सिंग ने इस एक बार फिर आजम गड़ में अंग्रेजों को हराया इस परका अंग्रेजी सैना को उप्रास्त कर वीर कुवर सिंग 23 अप्रेल 1858 को स्वाधिनता की विजय पता का फैराते हुए जगदिश पर पहुच गए किन्तु इस बुड़े शेर को बहुत अधिक दिनों तक इस विजय का अनन लेने का सोभागे ना मिला इसी दिन विजय उस सब मनाते हुए लोगों ने यूनियन जैक अंग्रेजों का जंडा उतार कर अपना जंडा फैराया इसके तीन दिन बाद ही 26 अप्रेल 1858 को यह वीर इस अंसार से विदा होकर अपनी अमर कहानी छोड़ गया स्वाधिन्ता सेना ने वीर कुमर सिंग युद कला में पुरी तरह से कुशल थे चापा मार युद करने में उन्हें महारत हाल हासिल थी कुमर सिंग के रणकोशल को अंग्रेजी सेना ना एक समझने में पुरंतास मर थे दुश्मन को उनके सामने से या तो भागना पड़ता था या कट मरना पड़ता था 1857 को स्वतंतरता संग्राम में इनोंने तलवार की जिस भार से अंग्रेजी सेना की मौत के घाट उता रहा था उसकी चमक आज भी भारतिय इतिहास के प्रिष्टों पर अंकित है इनकी जो वीरगात है वो अंग्रेजों के पास भी आज तक है ना और इतिहास इसको जानता है तब ही तो हम पड़ रहे हैं जिसे उनकी बहादुरी के बारे में अनेक किस से पर चलेता है कहा जाता है एक बार वीर कॉवर सिंग को अपनी सेना के साथ गंगा पार करने दी अंग्रेजी सेना निरंतर उनका पिछा कर रहे थी वीर कॉवर सिंग भी कम चतुर नहीं थे उन्होंने अफवा फैला दी वे अपनी सेना को बलिया के पास हाथियों पर चड़ा कर पार कराएंगे फिर क्या था अंग्रेज सेना पती डगलज बहुत बड़ी सेना लेकर बलिया के निकट गंगा तट पर पहुंचा और कॉवर सिंग की परतिक्षा करने लगा कुमर सिंग ने बलिया से साथ मील दूर शिवराजपूर नामक स्थान पर अपनी सेना को नाओं से यानि की बोट से गंगा पार करा दी जब डगलर्स को इस घटना की सोचना मिली तो भागते हुए ओर शिवराजपूर पोंचा पर कुमर सिंग की तो पूरि सेना गंगा पार कर चुकी थी एक अंतिम नाव रह गई थी और कुमर सिंग उसी पर सवार थे अंग्रेज सेना पती डगलर्स को अच्छा मोंखा मिल गया उसने गोलिया बर सानिय आरम कर दी तब कुमर सिंग को बाए हाथ की कलाई को भेती हुए, गोली निकल गई कुमर सिंग को लगा कि अब हाथ तो वेकार हो गया है और गोली का जहर भी फैलेगा उसे शेंड उन्होंने गंगा मैया की और भापुन नेत्रों से देखा और अपने बाए हाथ को काट कर गंगा मैया को अरपित कर दिया देखो तो कितने बहादूर से यह कोवर सिंग ने अपनी ओजस्वी स्वर में का हे गंगा मैया अपने प्यारी की यह अकिंचन भेट स्विकार कर लो वीर कोवर सिंग ने ब्रिटिस हुकूमत के साथ लोहा तो लिया देखिए यहाँ पर वापिस मुहावराया है लोहा लेना उन्होंने अनेक समाजी कारी भी किये आरा जिला स्कूल के लिए जमीन दान में दी जिस पर स्कूल के भवन का निर्मान किया गया कहा जाता है कि उनके आर्थिक स्थिती बहुत अच्छी नहीं थी फिर भी में निर्धन वेक्तियों को साहिता कर देते उन्होंने अपने इलाके में अनेक सुविधाय परदान की थी उनमें एक है आरा जगदीश पूर सड़क आरा बलिया सड़क का निर्मान उस समय जलकी पूर्ती के लिए लोग कुएं खुद वाते थे तालाब बनवाते थे और वीर कोवड सिंग ने अनेक खुद वाय जलाश्य भी बनवाई यानि तालाब भी बनवाए कोवड सिंग उदार एवं अत्यन सम्वेधन शेल व्यक्ति थे इब्राहीम खान और किफायत हुसैन उनकी सेना में उच्पदों पर आसीन थे उनके यहां हिंदूओं और मुसल्मानों के सभी त्योहार एक साथ मिलकर मनाय जाते थे उन्होंने पाठशालाएं और मक्तब भी बनाए बाबू कुवर सिंग की लोग प्रियता इतनी थी कि बिहार की कई लोग भाशाओं में उनकी प्रशिष्ट लोगीतों के रूप में आज भी गाय जाती है बिहार के प्रसिद कभी मनुरंजन प्रशाद ने उनकी वीरता और शौर्य कवर्णन करते वे कहा है क्या कहा है उन्होंने वीर कुवर सिंग के बारे में चला गया यूँ कुवर अमरपुर अमरपुर यानि की अमर कहा हो जाते हैं स्वर्ग साहस से सब अरिदल जीत उसका चित्र देखकर अब भी दुश्मन होते हैं भैबीत वीर प्रस्विनी भूमी धन्य वह धन्य वीर वह धन्य अतीद गाते थे और गावेंगे हम हर्दम उनकी जैका गीत स्वतंतरता का सैनिक था आजादी का दिवाना था सब कहते हैं कुवर सिंग भी बड़ा वीर मरदाना था देखिए यह पाठ हमने पढ़ा यहां हमने वीर कुवर सिंग के बारे में और अन्य कहीं करांतिकारी नेताओं और स्वाधिंता नेताओं के बारे में पढ़ा तो यहां पर हमें यह भी पता चलता है कि यह सवतंतरता अकेले सिर्फ हिंदों ने ही नहीं ली यहाँ सौतंतरता प्राप्ट करने के लिए हिंदू मुसलिम दोनों ने बराबर आउती दी है पर अंग्रेजों ने फूट डालो राजकरो की निती अपना कर आज हिंदू आज जो हमारे देश में हिंदू धरम अलग हो गया है मुसलिम धरम अलग हो गया है सिख धरम अलग हो गया है ऐसे सभी धरम एक दूसरे से विप्रीत हो गए है यह किस कारण से हुआ है यह अंग्रेजों की कटूनिती के कारण ही हुआ है तो बचो इस पार्ट को पढ़ने के बाद आप बहुत सी बातों को जान जाएंगे अगर इस पार्ट को ध्यान से पढ़ते हैं तो इसमें बहुत से शब्दों को आपको प्रियावाची शब्द भी मिलेंगे बहुत से मोहावरे भी मिलेंगे और बहुत सी शिक्षा मिलेगी तो चलिए मैं बलकेश मिना अब आपसे विदा लेती हूँ धन्यवाद